नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का N27 news में। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव जीत गई है। वहीं अब पार्टी का सबसे बड़ा काम मुख्यमंत्री का चुनाव करना है और फिर एक बार मुख्यमंत्री क्या shivrajsinghchouhan ही होंगे या किसी और को पार्टी भोपाल की गद्दी सौंपेगी, इसको लेकर दिल्ली से लेकर भोपाल तक हलचल तेज है। लेकिन शिवराज थोड़े बेफिक्र दिख रहे हैं। शिवराज सिंह कल भोपाल में रिलैक्स मूड में दिखे और नए सीएम को लेकर काउंटडाउन के बीच उन्होंने परिवार के साथ एक होटल में डिनर किया। दरअसल मध्य प्रदेश में bjp को प्रचंड बहुमत मिलने के बाद अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। bjp में इसको लेकर विचार मंथन का दौर जारी है। दिल्ली में अमित शाह और जेपी नड्डा से पार्टी नेता प्रहलाद पटेल की मुलाकात हुई है। वहीं पटेल नरसिंहपुर सीट से नवनिर्वाचित विधायक और केंद्रीय मंत्री भी हैं। वहीं आपको बता दें, bjp महासचिव कैलाश विजयवर्गीय के भी दिल्ली पहुंचने की खबर है। वहीं मीडिया में कहा गया है कि विजयवर्गीय ने भी bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। साथ ही भारतीय जनता पार्टी के सभी केंद्रीय पदाधिकारी और मंत्री दिल्ली में है। वहीं मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के प्रचंड जीत के बाद अब भाजपा में सीएम की रेस शुरू हो गई है और इसे लेकर मेल मुलाकातों का दौर जारी हो चुका है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan ही पांचवी बार प्रदेश का नेतृत्व करेंगे या फिर कोई और नया चेहरा होगा। इसे दिल्ली से केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा। वहीं प्रदेश में एक सौ तिरसठ सीटों के साथ भाजपा ने बड़ी जीत हासिल की है और अब मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan समेत आधा दर्जन से ज्यादा नेता सीएम पद के दावेदार हैं। दरअसल इस बार भाजपा ने बिना सीएम चेहरे के चुनाव लड़ा है। साथ ही तीन केंद्रीय मंत्रियों समेत अन्य दिग्गज नेताओं को चुनाव मैदान में उतारा है और ये सभी सीएम पद के दावेदार माने जा रहे हैं। वहीं भाजपा को मुख्यमंत्री का नाम तय करना है और प्रदेश में अभी shivrajsinghchouhan के अलावा केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, फग्गन सिंह कुलस्ते, भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और विधायक कैलाश विजयवर्गीय, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा का नाम मुख्यमंत्री की रेस में शामिल है। वहीं इस रेस में मुख्यमंत्री shivrajsinghchouhan ही सबसे आगे दिख रहे हैं। आपको बता दें, मुख्यमंत्री के चयन को लेकर भारतीय जनता पार्टी जल्द ही पर्यवेक्षकों की नियुक्ति कर सकती है और ये पर्यवेक्षक मध्य प्रदेश के वि-, विधायक दल की बैठक करेंगे और उसके बाद विधायक दल के नेता के नाम का ऐलान भी करेंगे। वहीं इसी बैठक के बाद तय होगा कि मध्य प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री यानी सीएम कौन होने जा रहा है। तो अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 News।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।